Hello friends, good morning सभी को और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने dainikstudypoint यूट्यूब चैनल में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना देखिए hssc की भर्तियों को लेकर ना चेयरमैन सर का बड़ा बयान आया है। Male constable, staff nurse, Durga Shakti व अन्य रिजल्ट कब आ सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो देखिए इसमें बताया गया है कि संयुक्त पात्रता परीक्षा में लागू नहीं होगा सामान्यीकरण का नियम, सभी शिफ्टों के लिए समान कठिनाई के सत्र के पेपर होंगे। तो देखिए नौकरियों की लिखित संयुक्त पात्रता परीक्षा में अब नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला नहीं लागू किया जाएगा। अभ्यर्थियों के विरोध को देखते हुए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने यह निर्णय लिया है कि साथ ही आयोग ने सीईटी की सभी शिफ्टों के लिए एक जैसे पेपर तैयार करने के निर्देश दिए हैं। तो देखिए सीईटी का जो एग्जाम होने वाला है ना, इसमें नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला लागू नहीं किया जाएगा और सभी का एक जैसा पेपर आएगा और पेपर कठिनाई सत्र का रहेगा, यानी डिफ़िकल्ट क्वेश्चन रहेंगे। आगे है तो देखिए इसमें बताया गया है कि नॉर्मलाइजेशन के कारण ना जो मेरिट वाले कैंडिडेट हैं वो पीछे रह जाते हैं और बाकी कैंडिडेट आगे आ जाते हैं। और इसमें है देखिए ग्रुप सी और डी के लिए जो नौकरियां रहेगी इसमें संयुक्त पात्रता परीक्षा होगी। इसमें जो डी ग्रुप वाले हैं उन्हें तो सिर्फ एक सीईटी वाला एग्जाम ही देना होगा, दूसरा नहीं देना होगा। और जो सी ग्रुप वाले हैं इन्हें एक दूसरा स्क्रीनिंग टेस्ट भी देना होगा। और देखिए सीईटी का एग्जाम है ये अप्रैल माह में कराने की तैयारी है। अब देखते हैं रिजल्ट के बारे में। अगले सप्ताह से शुरू होंगे भर्तियों के रिजल्ट। अब पुरुष सिपाही का पीएमटी पूरा हो चुका है। hssc अब अटकी हुई भर्तियों के परिणाम जारी करेगा। बताया जाता है कि सोमवार से भर्तियों के परिणाम शुरू होंगे। तो देखिए सोमवार से भर्तियों के परिणाम शुरू हो जाएंगे, जिसमें सबसे पहले स्वास्थ्य विभाग से जुड़ी हुई भर्तियों के परिणाम दिए जाएंगे, जिसमें स्टाफ नर्स है, एएनएम है और एमपीएचडब्ल्यू वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले इनका रिजल्ट आएगा, इसके बाद औरों का आएगा। आगे है आयोग ने अधिकारियों का दावा है कि अगले सप्ताह से रोजाना दो श्रेणियों के परिणाम जारी किए जाएंगे। बता दें कि 86 कैटेगरी की हजारों की संख्या में भर्ती अटकी हुई है, जबकि इनकी दस्तावेजों की जांच भी हो चुकी है। तो देखिए सोमवार से ना रो हर रोज दो भर्तियों के रिजल्ट आएंगे। और आगे हैं हमारी कोशिश है कि संयुक्त पात्रता परीक्षा में नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला नहीं लगाया जाए। इसके लिए पेपर तैयार करने वाली एजेंसी को सभी शिफ्टों के लिए एक समान कठिनाई लेवल वाले पेपर बनाने के निर्देश दिए हैं। सीईटी अप्रैल माह में कराने की तैयारी है। श्री भोपाल सिंह खदरी hssc चेयरमैन। तो देखिए सीईटी का एग्जाम है ये अप्रैल में होने वाला है और सभी के एक समान पेपर होने वाले हैं और सोमवार से ना काफ़ी सारे रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे, ऐसा इसमें बताया गया है। तो देखिए फ्रेंड्स ये थी एक इन्फॉर्मेशन। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकॉन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। Thank you.